हाय दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो पर हम बात करने वाले हैं सिविल प्रक्रिया संहिता 1908 के अंतर्गत क्रॉस ऑब्जेक्शन की, यानी जिसे प्रत्याक्षेप के नाम से जाना जाता है। इस टॉपिक पर हम आज बहुत अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं, जो आर्डर 41 के रूल 22 में समाहित है। तो आइए चलिए हम इस पर बात करते हैं। तो इसको हम एक एग्जाम्पल या एक एक्सप्लेनेशन के जरिए हम इसको पहले समझेंगे कि यह क्रॉस ऑब्जेक्शन होता क्या है। जैसा कि आप समझ सकते हैं, ए एक पर्सन है और वह बी के विरुद्ध वाद सूट दायर करता है। ए क्या करता है? बी के विरुद्ध वाद दायर करता है और वह कोर्ट में जाता है और कोर्ट से दो प्रकार की डिमांड करता है कि हमको आप स्पेसिफिक परफॉर्मेंस दीजिए, एस आर ए मतलब संविदा के विनिर्दिष्ट पालन की मांग करता है, और दूसरा वह डैमेज की मांग करता है। किसकी मांग करता है? डैमेज की मांग करता है। ये एक पर्सन है, वह बी के विरुद्ध कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट के अंतर्गत, संविदा के ब्रीच की, आ, ब्रीच होने के बाद कोर्ट में जाता है और कोर्ट से दो प्रकार की डिमांड करता है। पहला किसकी? कि आप हमें स्पेसिफिक परफॉर्मेंस यानी संविदा के निर्दिष्ट पालन की डिमांड करता है, और दूसरा डैमेज यानी नुकसानी की मांग करता है। अब कोर्ट क्या करता है? कोर्ट ए के पक्ष में नुकसानी की डिक्री पारित करता है। किसकी? नुकसानी की डिक्री पारित करता है और वह एस आर ए देने से मना कर देता है। जहाँ तक अगर इस हम कॉन्ट्रैक्ट की बात करें, इस सूट की बात करें, तो यहाँ पे जो ए है वह एग्रीवेट पर्सन है, और दूसरे तरीके से देखा जाए तो ए को आप डिक्री होल्डर भी कह सकते हैं, क्योंकि उसके पक्ष में नुकसानी की डिक्री पारित हुई है उसके फेवर में, और बी कौन है? जजमेंट डेप्टर है, यानी वह उतना पैसा चुकाएगा। तो आपने क्या देखा, ए के पक्ष में न्यायालय ने नुकसानी, उसने जो सेकेंड रिलीफ मांगा था, नुकसानी की डिक्री न्यायालय ने ए के पक्ष में पारित कर दी, बल्कि एस आर ए को मना कर दिया। तो यहाँ पे ए कौन हुआ? डिक्री होल्डर हुआ और बी जजमेंट डेप्टर हुआ। अब आइए, अब बी जो जजमेंट डेप्टर है उसके पास क्या ऑप्शन है उसको देखते हैं। बी अपील करता है। बी क्या करता है? अपने हायर कोर्ट में अपील करेगा। तो जब बी, आ, अपील करता है तो ए के पास क्या ऑप्शन है? ए के पास दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है क्रॉस अपील और दूसरा ऑप्शन है क्रॉस ऑब्जेक्शन। अब हम बात करेंगे, हम क्रॉस अपील पे इस, अ, वीडियो में बात नहीं करने वाले, हम बात करने वाले क्रॉस ऑब्जेक्शन पे। क्रॉस ऑब्जेक्शन क्या होता है अब आप समझ गए होंगे। अगर आपको हम एक बार फिर से दोहरा देते हैं कि ए एक व्यक्ति था, वह बी के विरुद्ध सूट दाखिल करता है और दो प्रकार की डिमांड करता है कि एस आर ए की डिमांड करता है, एक डैमेज की डिमांड करता है, दोनों की डिमांड करता है। तो न्यायालय क्या करता है, एस आर ए नहीं देता है, डैमेज उसे प्रदान करता है और एस आर ए को मना करता है। तो यहाँ पे जो बी होता है, जो जजमेंट डेप्टर है, वह अपील करता है। वह क्या करता है? हायर कोर्ट में अपील करता है। तो ए के पास दो रास्ते हैं, एक क्रॉस अपील और दूसरा क्रॉस ऑब्जेक्शन। क्रॉस ऑब्जेक्शन क्या होता है अब हम आपको समझाते हैं।
क्रॉस ऑब्जेक्शन एक अपील की भांति होता है। तो जिस प्रकार अपील की जाती है उसी प्रकार यह क्रॉस ऑब्जेक्शन भी किया जाता है। इसमें अपील के सारे आवश्यक तत्व पाए जाते हैं। अपील की बात अपील जैसा अपील होता है वैसे ही अभ्यावेदन के रूप में भी यह दाखिल होता है। इसमें भी न्यायालय शुल्क देना होता है। क्रॉस ऑब्जेक्शन का प्रश्न वहीं उठता है जहां रिस्पोंडेंट ने डिक्री के विरुद्ध अपील नहीं किया है। इसका मतलब यह होता है जैसे कि ए जो ए था उसे वो नहीं मिला, ये सारे नहीं मिला था, बल्कि डैमेज की उसे प्राप्ति हुई थी, लेकिन वह सेकेंड हायर कोर्ट में इसलिए नहीं गया कि, कि हमें एस आर ए चाहिए। तो उसने क्या किया, अपील नहीं, अपील नहीं किया था, वह चुप था। तो यहाँ पे बी, अपील किसने किया था, बी ने किया था। तो यहाँ पे ए कौन है, रिस्पोंडेंट है। तो क्रॉस ऑब्जेक्शन, क्रॉस ऑब्जेक्शन हमेशा कौन करता है, वह रिस्पोंडेंट करता है। किसके विरुद्ध करता है, अपील के विरुद्ध करता है। और अपील के विरुद्ध किसकी बात करेगा कि भैया ये जो अपील में गए हैं तो आप हमको वहाँ पे अपील में ही रिस्पोंडेंट ये बात रखेगा कि हमको डैमेज के अलावा हमको अब क्या चाहिए, सारे चाहिए, हमको स्पेसिफिक परफॉर्मेंस चाहिए। वह जाकर क्रॉस ऑब्जेक्शन में अपनी बात रखेगा। आप ऐसा समझ सकते हैं कि यह आ, इसका अपील का पर्याय है एक तरीके से। अब बात करते हैं हु में क्रॉस ऑब्जेक्शन, कौन क्रॉस ऑब्जेक्शन कर सकता है। तो इस नियम के अधीन क्रॉस ऑब्जेक्शन वही कर सकता है जो निचले न्यायालय की डिक्री के विरुद्ध अपील कर सकता था, किंतु उसने अपील नहीं किया। सामान्यतः क्रॉस ऑब्जेक्शन रिस्पोंडेंट के द्वारा किया जाता है। आप ऐसा समझ सकते हैं कि यहाँ पर जो ए व्यक्ति था, जब न्यायालय ने उसके फेवर में डैमेज की, डैमेज कहा कि आपको डैमेज मिल जाएगा, लेकिन ये सारे देने से मना कर दिया, तो यहाँ पे ए भी अपील कर सकता था कि हायर कोर्ट में कि हमें क्या चाहिए, हमें ये सारे चाहिए, ना कि हमें डैमेज चाहिए। तो यहाँ पर उसने अपील नहीं किया था। तो जब बी अपील करता है तो यहाँ पे वो क्या कर सकता है, वह यहाँ पे वह जो ए है वह क्रॉस ऑब्जेक्शन कर सकता है। अब सेकेंड थिंग पे ध्यान देते हैं कि हुम अगेंस्ट क्रॉस ऑब्जेक्शन, किसके विरुद्ध क्रॉस ऑब्जेक्शन किया जाएगा, तो जिस जो व्यक्ति अपील किया रहता है उसके अगेंस्ट में क्रॉस ऑब्जेक्शन किया जाता है। अब इसका लिमिटेशन क्या है, लिमिटेशन पीरियड इसका तीस दिन है। जैसे कि आप समझते हैं कि जब बी जहाँ या जो बी नामक पर्सन है वह जब अपील करेगा, बी नामक पर्सन जब अपील करेगा तो कोर्ट क्या होता है, एक सूचना, एक सूचना की तामील करवाएगा ए के पास। उस सूचना की तामील की तिथि से तीस दिन के अंतर्गत एक क्रॉस ऑब्जेक्शन कर सकता है। अब आइए हम इसके इम्पोर्टेंस पे बात कर लेते हैं कि इस क्रॉस ऑब्जेक्शन का इम्पोर्टेंस क्या है। तो जहाँ जो रिस्पोंडेंट है, जो प्रत्यर्थी है, ने उसने क्रॉस ऑब्जेक्शन किया है, वह क्रॉस ऑब्जेक्शन कर चुका है, और यदि अपील डिसमिस हो जाती है या डिसमिस इन डिफ़ॉल्ट के अंतर्गत खारिज खारिज हो जाती है, तो अपील खारिज होने के बाद भी क्रॉस ऑब्जेक्शन को सुना जाएगा और उसे अवधारित किया जाएगा। यह इसका इम्पोर्टेंस है। थैंक यू दोस्तों।